वर्ल्ड पॉलिटिक्स में हर एक सदी को किसी एक एरिया, किसी एक पावर के नाम से जाना जाता है, जैसे पैक्स इंडिका। इसका मतलब है कि एक ऐसा समय जब इंडिया प्रोमिनेंट पावर होगी। पैक्स ब्रिटिकाना, एक समय था जब ब्रिटेन सुपर पावर थी। पैक्स अमेरिकाना, एक टाइम जब अमेरिका सुपर पावर थी। इस सेंचुरी का सबसे बड़ा डेवलपमेंट होगा कि पावर वेस्ट से एशिया की तरफ शिफ्ट होगी और एशिया में कौन इस कंपटीशन में जीतेगा, यानी कि कौन अपने इंटरेस्ट को सिक्योर रखेगा, वो इस रीजन से भी डिसाइड होगा। We are talking about Indo-China region. When I am saying Indo-China, it's not India China. Indo-China इस रीजन को हम कहते हैं जो इंडिया के ईस्ट में है और चाइना के साउथ में है। So why we are stressing so much on this region, इस वीडियो में आपको यही पता लगने वाला है। साथ में लुक ईस्ट पॉलिसी से एक्ट ईस्ट पॉलिसी और उसके बाद अभी क्या डेवलपमेंट चल रहे हैं, जियोपॉलिटिक्स, डिफेंस, सिक्योरिटी, ये सब कुछ हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन होगा, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है ना। तो यहां पर हो गया, यहां पर साउथ चाइना सी है बीच में मेजर। आप ये देखिए यहां पर आपका मतलब एक तरफ है पैसिफिक और दूसरी तरफ है इंडियन ओशन और बीच में है ये साउथ चाइना सी, जो एक्चुअली एशिया का geopolitical कंपटीशन का हॉटस्पॉट है, राइट। ये है वो रीजन, यानी कि Myanmar, Thailand, Laos, Vietnam, Cambodia. अब म्यांमार का बॉर्डर इंडिया के साथ कनेक्टेड है, राइट। Vietnam खासा परेशान है चाइना से, और यहां पर जो Laos और Thailand है ये डाइसी सिचुएशन में है। जरा जानते हैं क्या चल रहा है। चाइना की उतना एक्चुअली इनको अपने करीब लाना चाह रहा है, मींस चाइना क्यों इतना पेनिट्रेट करना चाहता है इनकी डोमेस्टिक इकोनॉमी में, इनके फॉरेन अफेयर्स में। कारण देखिए वो है चाइना की ज्योग्राफी। चाइना इस तरफ से लैंडलॉक्ड है और ये हमारा अक्साई चीन एरिया कब्जाया हुआ है, इस तरफ चाइना के पाकिस्तान के साथ कोलैबोरेट कर रहा है। उसको पता है कि यहां से यूएसए इज प्रेशराइजिंग चाइना, मतलब बेसिकली काउंटर करने पर लगे हुए हैं। साउथ चाइना सी में उसका कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, ईस्ट चाइना सी में जापान है और उसके पीछे यूएसए है। तो अगर एनसर्कलमेंट चाइना का यहां से होता है तो मुझे बताइए लॉजिकल कि आप अगर इस एरिया को डेवलप कर, करवाना चाहते हैं, मतलब चाइना इस एरिया को डेवलप करना चाहता है, तो उसको कहीं ना कहीं एक रूट चाहिए इंडियन ओशन का। तो वो रूट कहां से आएगा? वो रूट यहां से आएगा कि नहीं आएगा? एक रूट तो वो है जो ये इलीगली ऑक्यूपाइड पाकिस्तान का जो मतलब जो कश्मीर से लेकर जाना चाहता है, और दूसरा आपका ये म्यांमार वाला रीजन है। तो म्यांमार क्रिटिकल हुआ कि नहीं हुआ? हुआ।
और अभी आपको Thailand का भी पता लगने वाला है कारण क्या है। कुल मिलाकर समझिए कि वो फार सी में अपनी डिफेंस को और ज्यादा स्ट्रांग करना चाहता है, और अगर ये एरिया चाइना की डोमिनेंस में रहा तो चाइना इस रीजन की सी पावर बन जाएगा, वो भी ओनली, राइट। हमारे इंटरेस्ट कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे। एग्जाम्पल लीजिए Thailand से। Thailand, Thailand का प्रपोज्ड क्रा कैनाल, आइडिया देख रहे हैं क्या कह रहा है? आइडिया है कि ये Thailand है और यहां पर इसको ब्रेक करके एक कैनाल बना लेते हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट किसको होगा? चाइना को। चाइना के पूर्व लीडर मिस्टर हू जिंताओ ने एक वर्ड यूज किया था, मलक्का डिलेमा। चाइना की 80% जो ऊर्जा जरूरतें हैं वो इस एरिया से निकल कर जाती हैं। डिलेमा क्यों है? क्योंकि अगर इंडिया Thailand और इंडोनेशिया के साथ मिलकर इस रीजन, इस चौक पॉइंट पर अपने, अपने आप को स्ट्रांग कर ले, तो जाहिर सी बात है अगर चाइना के साथ वॉर वाली सिचुएशन, देखिए वॉर वाली सिचुएशन में आपको हर एक, हर एक पोजीशन जिस पर आप दूसरे को वीक कर सकते हैं उस पर पहले से ही तैयार होना पड़ता है, और वॉर ना हो इसके लिए भी जरूरी होता है कि आपके पास ताकत हो। अब आप थोड़ा ऐसे समझिएगा कि यहां पर है सवांग पोर्ट और इस पर इंडिया अपने आप को स्ट्रांग कर ही रहा है, राइट। जो हमारा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, यहां पर हमारी इंटीग्रेटेड कमांड ऑलरेडी आ गई है, हम इसको डेवलप और ज्यादा कर रहे हैं। तो यानी कि चाइना को भी ये बात पता है यहां पर हम स्ट्रांग हो ही रहे हैं, ये अपना अंडमान एंड निकोबार आइलैंड हो गया, तो अगर इस एरिया को ब्लॉक कर दिया जाए इंडिया द्वारा इन केस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, तो जाहिर सी बात है चाइना को नुकसान हो सकता है। चाइना कह रहा है let's make a canal, Thailand क्या रखा है, बहुत पैसा कमाओगे, देखो स्वेज कैनाल इजिप्ट ने कितना पैसा कमाया है, तो बहुत फायदा होगा तुम्हें, लेकिन हमें क्या नुकसान होगा? अरे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, वहां पर चाइना की प्रेजेंस आई तो हमारे लिए नुकसान है कि नहीं है? नुकसान है। तो इस वजह से Thailand को अपने करीब रखना होगा। म्यांमार के साथ तो चाइना का लैंड इतना कनेक्टेड है, इंडिया का लैंड भी कनेक्टेड है, और म्यांमार इसी वजह से देखिए म्यांमार की जो मिलिट्री है उसने जब कू किया, वायलेंस चल रही है, लेकिन चाइना म्यांमार की आर्मी के साथ क्लोज रिलेशन रखता है, और इसी वजह से भी इंडिया की स्ट्रेटेजी में हम एम्बिगिटी रख, रखते हैं, यानी कि हम नाराज नहीं कर सकते म्यांमार की आर्मी को, नहीं तो चाइना के और ज्यादा करीब हो जाएगी। प्लस हमारे नॉर्थ ईस्ट में जो सेपरेटिस्ट ग्रुप काम करते हैं उनके खिलाफ ऑपरेशन करने में, क्योंकि उनके कितने सारे सेफ हैवन्स, बैशंस कहां बन जाते हैं, म्यांमार के जंगलों में बन जाते हैं, तो ऐसे में उनकी आर्मी और हमारी आर्मी मिलकर वहां ज्वाइंट ऑपरेशन करती है। तो ऐसे में म्यांमार के साथ डिफेंस में हम ऑलरेडी स्ट्रांग हैं, लेकिन क्या म्यांमार अपने खुद के इंटरेस्ट जो चाइना से पूरे हो रहे हैं उसको साइडलाइन करके इंडिया के साथ आएगा? जरा देखते हैं। ये देखिए दो पाइपलाइन दिखा रहा हूं आपको, एक तो है यहां पर ऑयल पाइपलाइन और एक है आपकी गैस पाइपलाइन। ये जो आपको रेड में दिख रही है ना, this is gas pipeline, this oil pipeline. कहां से कहां तक आ रही है? कुनमिंग से लेके क्युप्युक तक।
कुनमिंग क्युकपुक के के ये नेटवर्क है। तो ऑलरेडी ये अगर नेटवर्क यहाँ पर है और कुनमिंग वाले एरिया के डेवलपमेंट में इसको वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण मान रहे हैं और इस एरिया के डेवलपमेंट के लिए उनको एक्सपोर्ट यहाँ से करने का एक रूट मिल रहा है, तो जाहिर सी बात है म्यांमार उनके लिए इंपॉर्टेंट हुआ कि नहीं हुआ? अरे बिल्कुल हुआ, राइट। दूसरा, म्यांमार इतने बड़े एरिया का एक्सेस दे रहा है उनको, राइट, और यहाँ से फ्यू हंड्रेड माइल्स पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स हैं। तो ऐसे में वो इंडिया को in situation of war back foot पर लाने के लिए हो सकता है नाम के लिए कहेगा कि अरे हम क्यूपिक पोर्ट डेवलप कर रहे हैं, लेकिन ये तो सिविलियन पोर्ट है। लेकिन फिर हमने इससे पहले भी देखा है वो सिविलियन के नाम पर फिर मिलिट्री वेजल्स को वहां पर लेकर आते हैं और फिर इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इंडिया के इन्फ्लुएंस को डिटर करने के लिए इस एरिया का इस्तेमाल चाइना करना चाह रहा है। तो इकोनॉमी तो सबसे पहला तरीका होता है, फिर आगे वो जियोपॉलिटिक्स से जोड़ देता है। चाइना कहता है जी हमारा एंगेजमेंट तो इंडिया से ही पुराना है इनसे, हम तो एथनिक कनेक्शन हैं इनसे, historical टाइज हैं हमारे, और कहते हैं कि देखो आसियान के साथ हमारे भारत से पुराने संबंध हैं इनके साथ। अब फैक्चुअली बात करें तो देखिए, अगर कोई हमसे पहले किसी के साथ बेहतर रिश्ता रखता है तो इसका यह मतलब थोड़ी ना होता है कि फ्यूचर में भी रहेगा ही रहेगा, है कि नहीं? खाली कुर्सी पर तो कोई भी बैठ जाए, मजा कब है? कुर्सी से उठाया जाए और फिर बैठा जाए। तो ऐसा ही कुछ आसियान के साथ होता हुआ यहां पर दिख रहा है। तो जी हां, आसियान के साथ चाइना हमसे पहले डायलॉग पार्टनर बन गया था नाइनटीन नाइंटीज़, और उसका एक बड़ा कारण भी था क्योंकि चाइना बहुत ही ज्यादा favourable trade actually angle इनके साथ रखता था। और जब इनके यहाँ एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आए थे तो तब तक चाइना एक्सपोर्ट का लेवरेज लेकर, क्योंकि 1979 में चाइना ने अपनी इकोनॉमी को ओपन कर, करना स्टार्ट कर दिया था, डेंग शियाओपिंग वहां पर लीडर थे, उन्होंने कहा कि हम मॉडर्नाइज करेंगे, तो इतने समय में उनके पास ह्यूज अमाउंट ऑफ डॉलर भी इकट्ठा होने लग गए थे। तो इन एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस में उन्होंने कहा कि चाइना कह रहा है टेंशन मत लो, पैसा बहुत है अपने पास, हम सपोर्ट करेंगे। तो ऐसे में आसियान, आसियान देशों को भी लगेगा कि यार चाइना को तो साथ लेकर चलना पड़ेगा, जिसके पास पैसा तो इसका मतलब वो मजबूत है, और मजबूत है तो जब आपके यहाँ क्राइसिस आएंगे तो वो सपोर्ट कर सकता है, राइट। तो that's why China got this leverage. और पिछले कुछ समय में जब हमने ईयर ऑन ईयर का डेटा देखा तो पता लगा कि जो ट्रेड है Cambodia के साथ 21%, Laos के साथ 30%, म्यांमार 23%, Thailand 12%, Vietnam 25%। तो इस तरीके से हमने एनुअल ग्रोथ देखी है। उसके बाद शी जिनपिंग कह रहे हैं कि अब तो अभी तक तो आपने ट्रेलर देखा है, जो बिग पिक्चर है वो हम बीआरआई में दिखाएंगे। They are saying कि बीआरआई से सबको बहुत ज्यादा फायदा होगा। सबको का मतलब यह है कि बीआरआई के प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जो पैसा लगेगा चाइना देगा, तो जाहिर सी बात है सोवरेनिटी के कॉम्प्रोमाइज होने का बहुत ज्यादा चांसेस बने रहेंगे, क्योंकि इतनी जल्दी वहां से रिटर्न आने वाले नहीं है। तो ये भी एक एंगल है, इंडिया इन देशों को आगाह भी करना चाहेगा। हमने क्या किया इस एरिया के लिए, हमने लुक ईस्ट पॉलिसी स्टार्ट की। और लुक ईस्ट इस पॉलिसी का जरा टाइमिंग देखिएगा, It is connected to India's LPG, liberalisation, privatisation, globalisation. हमसे पहले ही आसियान देशों ने अपनी इकोनॉमी में कैपिटलिस्टिक ट्रेंड रखे थे, तो कहने का मतलब हुआ कि इंटरनेशनल ट्रेड से वो बेनिफिट लेने लग गए थे। तो हमने सोचा कि why not us, तो हम भी वहां से इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करेंगे। कारण देश जैसे कि मलेशिया, देश जैसे कि सिंगापुर, इन्होंने बहुत सस्ता टैक्स रखा, मतलब बहुत ही कम टैक्स रखा, तो कितनी बड़ी-बड़ी कंपनियों ने यहां पर अपने हेडक्वार्टर खोल दिए। तो यानी कि यहां से इंडिया में इन्वेस्टमेंट आ सकता था, बिल्कुल आएगा भाई, जब हमने एलपीजी कर ही रहे हैं तो कम से कम जहां से इन्वेस्टमेंट आना है उनके साथ रिश्ते तो बेहतर करेंगे कि नहीं करेंगे। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि यहां पर लुक ईस्ट पॉलिसी का जो पहला एंगल था वो economic था। That's why we are looking at this side. अभी इसको एलेबरेट करते हैं। यहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, Shashank Tyagi for you, you can connect with me. Instagram पर, अ, सारे अपडेट्स यहाँ पर आते रहते हैं। कोई आपका सजेशन है या डाउट है, I am there to help you out. Now yes, अगर आप पीएसआईआर ऑप्शनल में इंटरेस्टेड हैं तो this is the best time to join in. You can save and this is the best course in India. किस लिए है best course? I teach this PSIR optional and I make sure the best of the content is delivered to you in the best possible manner. Basic से लेकर डेप्थ तक, आंसर राइटिंग के लिए अलग से क्रैश कोर्स या टेस्ट सीरीज नहीं, आंसर राइटिंग क्लास में ही और टेस्ट सीरीज भी साथ में ही। तो that's why this is the best course. तो आप study I Q dot com पर जाएंगे, त्यागी लाइव कोड लगाएंगे तो अभी आपको ये मैक्सिमम डिस्काउंट में मिल जाएगा। Join your classes and start your preparation. अगर आप 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये तो आपको पता होगा कि अभी आपको शुरू हर हाल में कर देना चाहिए, जिसे दिसंबर तक significant portions are ready, syllabus complete हो जाए, कॉन्फिडेंस आ जाए प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, जिससे कि जनवरी के बाद आप रिवीजन पर और प्रीलिम्स सेंट्रिक प्रिपरेशन पर फोकस कर सकें। तो ऐसे में आप study I Q dot com पर जाएंगे तो अभी तीनों तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं, इंग्लिश भी, इंग्लिश भी और हिंदी भी। सभी के लिए आपका ये code Tyagi live maximum discount आपको दिलाएगा। जब आप ज्वाइन करें तो आप मुझे यहां पर कनेक्ट कर दीजिएगा। I have a special mentoring group for these students. तो ऐसे में वहां पर जो भी आपका डाउट होगा, तो वहां पर मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि हम इंटरेक्ट करते रहेंगे। Now coming forward, look east policy. तो लुक ईस्ट पॉलिसी ने एक तो जो ट्रेड बैरियर्स थे उसको रिड्यूस किया कि आप हमारे साथ व्यापार अब आसानी से कर सकते हैं, राइट। तो आसियान ने कहा ठीक है भाई, ये तो अच्छी बात है, हम इंप्रूव करेंगे ट्रेड को। तो ऐसे में हमने कहा कि देखो economic एंगल है तो चलो हम डायलॉग पार्टनर बन जाते हैं। 1996 में हम डायलॉग पार्टनर बन गए, फिर समिट लेवल पार्टनर बन गए, मतलब ये स्टेजेस होती है। फिर 2010 में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी हमने साइन किया।
फिर हमने इनके अलग जो ग्रुपिंग्स है, जैसे कि इस एरिया की ईस्ट एशिया समिट हुई, आसियान रीजनल फोरम हुआ, तो यानी कि इसके तरह हम देख रहे हैं कि हमारा दर्जा आसियान में लगातार बढ़ रहा था, राइट। अब प्रो एंड कॉन्स देखते हैं एलईपी के। लुक ईस्ट पॉलिसी में कुछ खामी होगी तभी तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी आई है कि नहीं। तो इंडिया ने लिबरलाइज किया अपनी इकोनॉमी को, जीडीपी पर कैपिटा में कुछ बूस्ट आया, राइट। रिडक्शन जैसे हमने टैरिफ में किया, तो मतलब टैरिफ का मतलब होता है import tax, import tax import duty में कमी करेंगे तो कैपिटल फ्लो तो आएगा। लेकिन आ, मुद्दा यह है कि क्या हमने जियोपॉलिटिक्स पर उतना फोकस किया था उस समय? नहीं किया था। हमारा फोकस था कि भाई एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाएं, बढ़ गई, मलेशिया से इन्वेस्टमेंट, सिंगापुर से इन्वेस्टमेंट आने लग गया। इंटीग्रेशन किया लेकिन इकोनॉमिक एंगल पर। जो रीजन हमसे छूट गया वो था north eastern region. North east region को हम हमें एक्सेस बनाना चाहिए था, ये एक पर्सपेक्टिव आता है। यानी कि जब तक इंडिया का नॉर्थ ईस्ट सेंट्रल नहीं होगा, जो भी काम हम करेंगे साउथ ईस्ट एशिया के साथ कनेक्ट करने में, तब तक मुझे बताइए क्या वो पॉलिसी में स्ट्रेंथ आ सकता है? नहीं। और ये इसलिए भी क्योंकि यहां पर जो अलगाववादी ताकतें सेपरेटिस्ट काम करते हैं, तो जैसे ही यहां पर इन्वेस्टमेंट होगा, जॉब बढ़ेगी, तो ऐसे में उनकी मूवमेंट को कोई हवा देने वाला होगा नहीं। कुल मिलाकर बात यह है। तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी में हमने अपना, हमने अपना विशेष फोकस इस पर रखा है, राइट। तो अभी हमने देखा कि लुक ईस्ट पॉलिसी के समय कि भाई केवल इकोनॉमिक एंगल पर फोकस करने करने से ट्रेड भी नहीं बढ़ता। कई बार ऐसा होता है रिश्ते कब बेहतर बनते हैं, अगर आप दो और कारणों से भी दूसरों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाए ना, तो वो सोचते हैं यार ट्रेड भी इनके साथ ही कर लेते हैं। तो यानी कि अगर उनको डिफेंस की जरूरत है और आप डिफेंस प्रोवाइड कर रहे हैं, दे विल सी कि okay now we have to open this area, let's give some favour to this particular nation because this is our friend, है ना। तो इस वजह से हमें मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी रखनी चाहिए। हालांकि क्योंकि हमें चाइना के एंगल को यहां से साइडलाइन करना है, कुल मिलाकर बात यह है, तो रियलिस्टिक भी होना पड़ेगा। फिलहाल चाइना हमसे काफी आगे है in terms of total trade. जरा आसियान का टोटल एफडीआई इनफ्लो देखिए बाय सोर्स, तो हम भी आसियान में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। तो 2018 में देखिए 1516.1, ये यूएस मिलियन डॉलर में है, ठीक है, लेकिन यहां पर है 9940। तो जाहिर सी बात है चाइना जो है ज्यादा एफडीआई वहां पर कर रहा है, ज्यादा इन्वेस्टमेंट वहां पर कर रहा है, एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर रहा है, ये स्थायी निवेश है, राइट। तो दिस इज अ चैलेंज. अब फैक्टर्स क्या हैं जिसकी वजह से एक लिमिटेड कनेक्टिविटी रह गई? तो एक आसियान देश खुद कहते हैं कि देखो अभी भी आपके जो टैरिफ बैरियर्स हैं वो हाई हैं, यानी कि it needs to be reduced. दूसरा कहते हैं कि फिजिकल कनेक्शन अभी काफी कम है, means network of infrastructure is needed. अब म्यांमार का एग्जांपल देता हूं। कहा जाता है करीब 15% के आसपास डोमेस्टिक रोड्स हैं म्यांमार की जो पेव्ड हैं फुली, यानी कि जहां से ट्रक्स की आवाजाही हो सकती है। तो अगर इंडिया यहां पर ट्रेड करना चाहता है, भाई म्यांमार है, Thailand है, फिर Laos, Cambodia, Vietnam, तो सबसे पहले सामान को यहाँ से ले जाना पड़ेगा ना। अब यहाँ सड़कों की कमी है, कैसे लेकर जाओगे? पंद्रह परसेंट सड़कें हैं जो पेव्ड हैं। तो अब म्यांमार कहेगा देखो तुम्हारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, पावर तुम्हें बनना है चाइना के सामने, हमें थोड़ा ना बनना है। तो बात तो सही है। तो चलो अब कनेक्टिविटी डिप्लोमेसी की जाए। तो ऐसे में एक्ट ईस्ट पॉलिसी में connectivity diplomacy becomes pillar. Connectivity diplomacy है नॉर्थ ईस्ट रीजन। तो हमने क्या किया, let's start this project, project Moreh से लेकर यहां तक, मैसॉट तक, यानी कि हम म्यांमार से होते हुए और फिर Thailand तक एक प्रोजेक्ट चला रहे हैं। इससे क्या होगा, Thailand अब एक डिस्ट्रीब्यूशन चैनल बन जाएगा। Thailand के थ्रू हम Laos, Cambodia एंड Vietnam तक ट्रेड को पहुंचा सकेंगे, राइट। तो पहले हमारा प्रीडोमिनेंटली इकोनॉमिक इन नेचर था, अब geopolitical इन नेचर बनता जा रहा है। अब हमने इसमें सिक्योरिटी एंगल को भी जोड़ दिया है, क्योंकि भाई सिक्योरिटी तो इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि अब एक्ट ईस्ट में ASEAN as a grouping became an anchor. तो देखिए अगरतला अखौरा रेलवे लिंक हो गया, ये इंटर मॉडल ट्रांसपोर्ट हो गया, कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट हो गया जो कोलकाता से लेकर सितवे प्रोजेक्ट जो म्यांमार में है उससे फिर ऊपर north east road and bridges हो गए। तो एक तरीके से ऐसा समझ लीजिए कि अभी ये आसियान जो है ये चाइना में हो रखा है, मीन्स चाइना के पैसे में, चाइना के प्रोजेक्ट्स में, चाइना के एफडीआई में डूबा हुआ है, और इसको बचाने का एक ही सहारा है, वो है इंडियन शिप। तो इंडियन शिप बीच में से आता जा रहा है, आसियान को भी इंतजार है बचा लो, तो we are coming there, right. तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के जो चैलेंजेस हैं उसमें we can help them, right. तो ये मैंने आपको बताया north east region become becoming critical, right. ये ट्राइलेटरल हाईवे वाला प्रोजेक्ट तो ऐसा है, इसको तो ध्यान रखना ही है, कोट करना ही है। Thailand का जो रेल नेटवर्क है, this is going to connect and bring this transport chain into use. तो देख रहे हैं म्यांमार से फिर ये तो जा रहा है आपका चाइना कुनमिंग तक, यहां ये जो रूट है इस रूट का हमें बेस्ट इस्तेमाल करना है, क्योंकि चाइना की स्ट्रेटजी इसके लिए चल ही रही है। तो देखिए समझ लीजिए कि geopolitics is like a chess board. ये अगर एक चेस बोर्ड है ना, तो चाइना अपने एक्चुअली प्लान को सेट कर रहा है, हमें अपने प्लान को सेट करना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि गेम उनके फेवर में पहली हो जाए। That's why Thailand becomes a critical point. Now इसमें ये जो रीजन है मलेशिया एंड ये जो इंडोनेशिया, ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए यहाँ पर सुंडा स्ट्रेट है, लोम्बोक स्ट्रेट है। ये Sunda strait and Lombok strait जो है, ये चाइना भी सोचता है कि अच्छा ये तो हमारे लिए ना मलक्का डिलेमा को रिजॉल्व करने के तरीके हैं, मलक्का पर हम नहीं डिपेंडेंट रहेंगे अगर हम इनका इस्तेमाल करने लग जाएं, ऐसा चाइना सोचता है। इसी वजह से कुछ समय पहले कुछ चाइनीज वेजल्स इस एरिया में सर्वेइंग के लिए भी आए थे। लेकिन अगर हमारे रिलेशन इंडोनेशिया के साथ, मलेशिया के साथ अच्छे हैं, ये भी इंडोनेशिया, ये भी इंडोनेशिया, ये पूरा इंडोनेशिया एरिया है, तो मुझे बताइए क्या ऐसा यहाँ पर कोई काम हो सकता है क्या जो इंडिया के खिलाफ हो? नहीं। अगर इंडोनेशिया के साथ हमारे security arrangements are strong, then we can have hold over these critical points as well, कि यहां से ब्लॉक रखो, यहां पर सबोंग है, अंडमान है, यहां से ब्लॉक रखो और Thailand के साथ मिलकर को बेटा क्रा कनाल करोगे दिक्कत में आ जाओगे, ये नहीं करना आपको, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्रा कनाल के भी There are many studies which say that Kra Canal may not be sustainable for Thailand. You should not compare कि एक जगह कोई मॉडल सक्सेसफुल हो गया, अरे वहां पर ट्रैफिक तो देखो ना, स्विस स्विस कैनाल से आप कैसे कंपैरिजन कर रहे हो, राइट? क्या वो इतना आ, ऐसे मतलब क्या ये रूट सही में उतना सस्टेनेबल होगा? ऑलरेडी आप जितने ट्रेड आते हैं यहां से आते हैं, राइट, इस रूट से आते हैं, तो क्या वो सही में इतना ज्यादा बेनिफिशियल होगा? जबकि यहाँ पर जो सिंगापुर है, सिंगापुर को क्या आपने मजाक में लिया हुआ है? सिंगापुर कहेगा यार मेरा इंपॉर्टेंस कम हो जाएगा अगर आपने डायरेक्ट यहाँ से रूट शिफ्ट कर दिया तो, राइट now. तो geopolitical कंपोनेंट अब इसमें ऐड हो चुका है। Security cooperation with ASEAN became critical. जैसे कि 500 मिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन हमने Vietnam को दी, क्यों दी? हथियार खरीदो ना। कारण क्योंकि Vietnam के फिशिंग वेसल्स को डुबा रहा है चाइना, जो Vietnam के नेचुरल रिजर्व्स हैं उसको क्लेम कर रहा है चाइना। तो Vietnam तो कुल मिलाकर इंडिया के साथ बिल्कुल सबसे पहले आने के लिए तैयार है, राइट? अगर मैं Indo-China region की बात करूं, राइट? देखिए यहां पर हमने ज्वाइंट विजन स्टेटमेंट साइन की थी 2015 से 20, और यहां पर हमने ऑलरेडी सिक्योरिटी कोऑपरेशन को इंटेंसिफाई करने की बात कर चुके हैं, ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हमने स्टार्ट कर दिया। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस एरिया में we have actually developed a say which can counter China, right? Indonesia, अरे आप पैसा लाते रहो चाइना, लेकिन अगर इनके सिक्योरिटी कंसर्न को आप हैंडल नहीं करे, करोगे, क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न है ही आपके कारण, तो जाहिर सी बात है India is going to make that space, right? India is going to make use of that space. जैसे यहाँ पर इंडोनेशिया के साथ ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज, जो हमारे यहाँ बेस्ट प्रैक्टिस हैं वो हम इंडोनेशिया के साथ शेयर कर रहे हैं, बेटर कोऑर्डिनेशन कर रहे हैं, मिलिट्री रिसर्च कर रहे हैं। तो ऐसे में Indonesia is going to give us this leverage, right? 80% मैंने बताया कि यहां से पास होता है जो एनुअल एनर्जी सप्लाई है, तो इस वजह से एक तरीके से अपॉर्चुनिटी है कि have a strong hold on this particular choke point. अब अगर चाइना यहां पर कभी भी, अगर हमारे इस एरिया में और ज्यादा स्ट्रॉन्ग होल्ड हो जाए, तो आपको नहीं लगता कि अगर चाइना अरुणाचल प्रदेश में लद्दाख रीजन में कुछ भी एक्सपेंशनरी करने की कोशिश करेगा तो हम इस रीजन के साथ मिलकर हो सकता है कि और ज्यादा प्रेशर चाइना पर क्रिएट करना स्टार्ट कर दें, राइट? अब कंक्लूजन और ज्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है, कारण जैसे ही इंडिया इन, इस Indo-China region में डिफेंस कोऑपरेशन को और ज्यादा स्ट्रेंथन करेगा, फर्ज कीजिए आगे जाकर हम फर्दर इन एरियाज में कुछ बेसिस बनाना स्टार्ट कर दें डिफेंस कोऑपरेशन के नाम पर, तो चाइना कुछ ना कुछ हरकत करने की कोशिश करेगा इन देशों के लिए, और जैसे ही चाइना करेगा तो ऐसे में ये देश चाइना से और ज्यादा दूर जाएंगे। तो ऐसे में इनके पास नेक्स्ट बेस्ट अल्टरनेटिव कौन बचेगा बताइए? अरे बताइए, इंडिया बचेगा। तो it would be a situation like damn if you do and damn if you don't do. तो करो तो गए और नहीं करो तो गए, ये वाली सिचुएशन हो जाएगी। नाउ Analyse the significance of Indo-China region for India. अरे अब तक इतनी सारी आपको रीजंस बता दिए तो ये तो पता लग गया होगा। Also highlight the transition of look look east से एक्ट ईस्ट, तो ये भी इसी डिस्कशन में आपको पता लग गया है। इस पीडीएफ को मैं अपलोड कर दूंगा यहाँ पर Shashank Tyagi for you Telegram group पर, तो अभी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। आंसर को जो लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आंसर को प्रैक्टिस करके आप अपने आंसर को यहाँ सबमिट कर सकते हैं इस टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। और ये मेरा इंस्टाग्राम है, यहाँ पर कनेक्ट हो जाइए। त्यागी लाइव आपका डिस्काउंट कोड है और this is the best opportunity to start your preparation. फिर मिलते हैं, ख्याल रखिए, जय हिंद।